Sawaal India Ka में आपका स्वागत है। मैं हूं Sharik Khan. सबसे पहले खबर सूडान से। वहां फंसे भारतीय समेत दूसरे विदेशी नागरिकों को निकालने की प्रक्रिया तेजी के साथ की जा रही है। सूडान से भारतीयों का पहला जत्था निकल चुका है। 278 लोगों को लेकर चला INS सुमेधा जेद्दा के लिए रवाना हुआ भारतीय युद्धपोत। भारत सरकार ने अपने नागरिकों को वहां से सुरक्षित निकालने के लिए ऑपरेशन कावेरी चला रखा है। पीएम मोदी ने इस बात की जानकारी देते हुए कहा कि हमारी प्राथमिकता अपने लोगों के सुर, को सुरक्षित लाने की है और इसकी मुहिम शुरू हो चुकी है। सूडान में जारी गृह युद्ध के बीच तीन दिन के युद्ध विराम का ऐलान किया गया है।
गृह युद्ध के कारण हमारे अनेकों देशवासी फंसे हैं। हमने ऑपरेशन ऑपरेशन कावेरी Operation Kaveri का अभियान शुरू किया है और वहां से हमारे लोगों को सुरक्षित लाने का काम प्रारंभ हो चुका है।
हमारे सहयोगी उमाशंकर सिंह इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं, जो वहां घट रहे पल पल के घटनाक्रम पर उनकी खासी नजर है। सीधे उनके पास चलते हैं। उमा, जो तस्वीरें हम देख रहे हैं जहां INS सुमेधा 278 भारतीयों को लेकर निकला है, ये तस्वीरें सुकून देती है।
जी बिल्कुल शारिक, ये सुकून देने वाली तस्वीर है, लेकिन इसके अलावा भी बड़ी तादाद में भारतीय जो हैं वो पोर्ट सूडान पहुंच चुके हैं। हमने जानने की कोशिश की कि आखिरकार 278 जो भारतीय हैं वो ही अभी क्यों वहां से चले हैं, तो हमें ये जानकारी दी गई कि जो पोत की क्षमता है उसके मुताबिक 278 जो भारतीय हैं उनको लेकर वहां से वो जेद्दा के लिए चला है और जेद्दा में भारतीय वायुसेना का विमान पहले से खड़ा है जो इन भारतीयों को लेकर स्वदेश आएगा। बाकी जो भारतीय अभी पोर्ट सूडान में हैं उनको वहां पे रहने, खाने पीने सब चीज़ का इंतजाम किया गया है और जो कागजी औपचारिकताएं हैं वो भी पूरी की जा रही हैं और उसके बाद उनको भी वहां से निकाला जाएगा। जो बहत्तर घंटे का सीज फायर हुआ है सूडान की सेना और वहां की पैरामिलिट्री फोर्स के बीच, इस समय का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा भारतीयों को हिंसा वाले इलाकों से सुरक्षित ठिकाने तक लाने में की जा रही है। इस तरह की कोशिश की जा रही है, क्योंकि अब तक हालत ये थी पिछले दस दिनों की लड़ाई में कि गली में या सड़क पर निकलना भी बहुत ज़्यादा खतरे की बात थी।
जी
तो अब जबकि ये रेस्क्यू ऑपरेशन, ये इवैक्यूएशन शुरू हो चुका है, दो सौ अठहत्तर भारतीय जो हैं वो जेद्दा के रास्ते में हैं और सैकड़ों की तादाद में भारतीय जो हैं वो सूडान के अलग अलग हिंसाग्रस्त इलाकों से पोर्ट सूडान के रास्ते में हैं और सैकड़ों की तादाद में भारतीय पोर्ट सूडान पहुंच भी चुके हैं। तो एक बड़ा ऑपरेशन, और जैसा कि हमने देखा यूक्रेन वॉर के समय जो एक पोलैंड जो है और वॉर्सो जो है, जो एक, एक केंद्र बना था जब यूक्रेन से लोग निकलकर सामने आ रहे थे, तो वैसे ही अब जो है ये जेद्दा जो है केंद्र के तौर पे बनता नजर आ रहा है और विदेश राज्य मंत्री खुद इसकी देखरेख के लिए जेद्दा पहुंच रहे हैं।
जी उमा,
शारिक
उमा, जो तीन दिन का सीज फायर है उसका जमीन पर जो इम्प्लीमेंटेशन है क्या वो पूरी तरह से है?
जी देखिए, अभी थोड़ी देर पहले ही आरएसएफ ने एक बयान जारी किया है और उसका आरोप है कि सूडानी सेना जो है वो अपने हवाई जहाज के जरिए अभी भी उन ठिकानों पर बमबारी कर रही है जहां पर आरएसएफ ने पोजीशन लिया हुआ है। तो आरएसएफ का कहना है कि सीज फायर का उल्लंघन जो है वो सूडानी सेना की तरफ से की जा रही है, लेकिन क्योंकि अमेरिका ने मध्यस्थता करके ये सीज फायर कराया है और मकसद ज़्यादा से ज़्यादा जो विदेशी नागरिक हैं उनको निकालने का तो है ही, साथ ही साथ जो स्थानीय सूडानी जो सुरक्षित जगहों पर जाना चाहते हैं और साउथ सूडान से जो आए हुए शरणार्थी हैं जिनकी तादाद तकरीबन आठ लाख है, वो उनमें से भी बहुत सारे लोग जो है वापस साउथ सूडान जाना चाहते हैं। तो स्थानीय के साथ साथ विदेशी नागरिकों की मदद तो है ही, साथ ही इन बहत्तर घंटों का इस्तेमाल कुछ ऐसा तरीका तय करने पे हो कि ये सीज फायर परमानेंट हो और जो सत्ता संघर्ष वहां पे चल रहा है वो समाप्ति की ओर आगे बढ़े।
जी
लेकिन देखना है कि इसमें कितनी बड़ी कामयाबी मिल पाती है। शारिक
उमा, आपसे जब हम पहले भी बात कर रहे थे तो एक अंदाजा था कि तीन से चार हजार भारतीय हैं जिन्हें वापस लाया जा सकता है। मेरा सवाल है कि क्या ये बहत्तर घंटे काफी होंगे उन सबों को वहां से निकाल पाने के लिए?
जी देखिए, अगर बहत्तर घंटों तक सीज फायर बिल्कुल आ, सही तरीके से लागू रहता है तो काफ़ी अहम होगा और ज़्यादा से ज़्यादा भारतीयों को सुरक्षित ठिकानों पर लेकर आया जा सकेगा, क्योंकि दूर दराज के ऐसे इलाके हैं जहां से पोर्ट सूडान पहुंचने में तीस से बत्तीस घंटे या छत्तीस घंटे भी लग रहे हैं और बीच में हिंसा का जो खतरा है वो लगातार बना हुआ है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि अगर सीज फायर पूरी तौर पर लागू रहता है तो ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में भारतीयों को पोर्ट सूडान तक लाया जा सकेगा और जहाँ पहले से व्यवस्था की गई है वहाँ से भारतीयों को लाने की, चाहे वो जेद्दा के जरिए हो। और दूसरी बात यह भी है कि इस बात की भी संभावना हो सकती है कि पोर्ट सूडान में भी भारतीय वायुसेना का विमान जाए अगर स्थिति माकूल हो तो, और वहां से सीधे एयरलिफ्ट करके भारतीयों को स्वदेश लेकर आए।
जी
शारिक
उमा, एक और छोटा सा सवाल था कि जो लोग वहां हैं और उनकी मदद वहां के जो राजनयिक हैं, भारतीय राजनयिक हैं, वो जरूर कर रहे होंगे, तो उन तक पहुंचने के लिए या उनको यह बताने के लिए कि हम यहां मौजूद हैं, आप हमसे संपर्क कीजिए और हम आपको यहां से सुरक्षित अपने देश ले जाएंगे, इसके लिए क्या कुछ कोशिशें की गई हैं जमीन पर?
जी देखिए शारिक, क्योंकि भारत का जो दूतावास है वो खार्तूम एयरपोर्ट के ठीक सामने है और हिंसा की जद में दूतावास भी आ गया, लिहाजा भारतीय राजनयिकों को दूतावास खाली करना पड़ा। लेकिन वो खार्तूम के अलग अलग इलाकों में, सुरक्षित इलाकों में रहकर वहां से कोऑर्डिनेट कर रहे हैं और व्हाट्सएप जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म या दूसरे तरीके से भारतीयों के संपर्क में हैं और उनको सलाह दे रहे हैं। जो भारतीय अभी नहीं निकल पा रहे हैं उनको ये सलाह दी जा रही है कि घर के बाहर ना निकलें क्योंकि उनको खतरा हो सकता है। और जहाँ जहाँ संभव हो पा रहा है जिनको की कॉन्वाई के जरिए, जिसमें कि यूएन भी काफ़ी मदद कर रहा है क्योंकि उसका ग्राउंड प्रेजेंस वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है, तो जिन भारतीयों को सुरक्षित निकाल पाना संभव हो पा रहा है उनको निकाला जा रहा है और जो अभी खतरे वाले इलाके में है उनसे कहा जा रहा है कि घरों में ही रहें।
जी
तो भारत जो भारत का जो दूतावास है वो और यहाँ विदेश मंत्रालय ने कंट्रोल रूम भी बनाया हुआ है, जिसके जरिए भारतीयों से संपर्क रखा जा रहा है और उनको सलाह और उनको सहायता दी जा रही है।
उमा, अभी हम प्रधानमंत्री का भी वो इंटरव्यू दिखा रहे थे जिसमें उन्होंने इस ऑपरेशन का जिक्र किया था, तो भारत सरकार ने भी काफी तेजी से एक्ट किया, जिसका नतीजा वो 278 जो भारतीय हैं वो वहां से रवाना हुए हैं। उम्मीद ये की जानी चाहिए कि जो बचे हैं उन्हें भी वहां से निकाल लिया जाएगा।
जी बिल्कुल, देखिए शनिवार 15 अप्रैल को जब से ये गृह युद्ध शुरू हुआ है, सूडान की सेना और पैरामिलिट्री फोर्स आपस में लड़ना जब से शुरू की है, उसके बाद से ही तुरंत भारत सरकार और विदेश मंत्रालय खासतौर पे तुरंत से जो उनकी गतिविधियां हैं वो तेज हो गई। विदेश मंत्री ने यूएई और सऊदी अरब के विदेश मंत्रियों से बात की और भारत अपने मिशन के जरिए यूके और यूएस के सरकार के भी टच में था और हर तरीके से यूएन के संपर्क में भी रहकर हर तरीके से कोशिश की गई कि भारतीयों को जल्द से जल्द वहां से सुरक्षित निकाला जा सके और इसी का नतीजा है कि 278 तो वहां से निकल गए हैं, बाकी जो सैकड़ों की तादाद में अभी भी वहां पर हैं उनको भी निकालने की कोशिश की जा रही है।
जी। जी। शुक्रिया उमा, इस पूरे रेस्क्यू ऑपरेशन पर रोशनी विस्तार से डालने के लिए। उम्मीद ये की जानी चाहिए कि वहां मौजूद भारतीय जल्द से जल्द अपने देश सुरक्षित पहुंच पाएं। इसके लिए सरकार अपने स्तर पर पूरी कोशिश कर रही है। और अब आगे बढ़ते हैं। बिहार के पूर्व सांसद और बाहुबली नेता आनंद मोहन की जेल से रिहाई का रास्ता साफ हो गया। राज्य सरकार ने आनंद मोहन सहित 27 कैदियों की जेल से रिहाई से संबंधित अधिसूचना जारी की। बिहार सरकार ने हाल ही में अपने कानून में बदलाव किया, जिसके बाद यह संभव हुआ। आनंद मोहन गोपालगंज के जिलाधिकारी जी कृष्णैया की हत्या के दोषी और उम्र कैद की सजा काट रहे हैं। फिलहाल आनंद मोहन परोल पर बाहर हैं और आज ही उन्हें सहरसा जेल वापस जाना। खबर है कि वो बुधवार या गुरुवार तक जेल से बाहर आ जाएंगे। बीजेपी ने आनंद मोहन की रिहाई को लेकर नीतीश कुमार सरकार पर सवाल उठाया। बीजेपी आईटी सेल के प्रभारी अमित मालवीय ने ट्वीट कर कहा कि आरजेडी की चालों के सामने घुटने टेकने के लिए नीतीश कुमार को शर्म आनी चाहिए। वहीं मायावती ने ट्वीट किया कि आनंद मोहन ने एक दलित अधिकारी की हत्या की थी और उनकी रिहाई से जनता में गलत संदेश जाएगा। अमित मालवीय ने क्या ट्वीट किया वो बताते हैं। नीतीश कुमार के इस फैसले पर बीजेपी मीडिया प्रभारी सेल के प्रभारी अमित मालवीय ने ट्वीट किया। उन्होंने लिखा, आरजेडी की कुटिल चालों के सामने घुटने टेकने के लिए नीतीश कुमार को शर्म आनी चाहिए। बिहार सरकार ने बिहार जेल नियमावली 2012 में संशोधन कर ड्यूटी पर सरकारी कर्मचारी के हत्यारे श्रेणी के कैदियों को चुपके से हटा दिया था, जिससे डॉन आरजेडी नेता आनंद मोहन की रिहाई का रास्ता साफ हो गया, जो एक दलित आईएएस अधिकारी जी कृष्णैया हत्या के आरोप में आजीवन कारावास की सजा काट रहा था। सत्ता पर काबिज होने के लिए आपराधिक सिंडिकेट का सहारा लेने वाला क्या भारत या विपक्षी नेता का चेहरा हो सकता है? ममता बनर्जी से लेकर नीतीश कुमार, केजरीवाल से लेकर केसीआर तक भ्रष्टाचार, अपराध और उनकी खिसकती राजनीतिक जमीन को बचाने की कोशिश भारत के विपक्ष के लिए साथ आने का जरिया है।
वहीं मायावती ने भी ट्वीट किया, उन्होंने क्या लिखा आपको बताते हैं। आनंद मोहन बिहार के कई सरकारों की मजबूरी रहे, लेकिन गोपालगंज के तत्कालीन डीएम श्री कृष्णैया की हत्या को लेकर नीतीश सरकार का यह दलित विरोधी व अपराध समर्थक कार्य से देश भर के दलित समाज में काफी रोष है। चाहे कुछ मजबूरी हो, किंतु बिहार सरकार इस पर जरूर पुनर्विचार करे। बिहार के नीतीश सरकार द्वारा आंध्र प्रदेश अब तेलंगाना महबूबनगर के रहने वाले गरीब दलित समाज से आईएएस बने बेहद ईमानदार जी कृष्णैया के निर्दयता से की गई हत्या मामले में आनंद मोहन को नियम बदलकर रिहा करने की तैयारी देश भर में दलित विरोधी नेगेटिव कारणों से काफी निगेटिव कारणों से काफी चर्चा में है। आनंद मोहन ने मायावती को जवाब दिया, आइए सुनते हैं क्या कहा उन्होंने।
कौन मायावती? हम नहीं जानते हैं मायावती को। हमने पहले कहा ये कलावती को सुने थे सत्यनारायण भगवान की पूजा में। हाँ, बराबर कलावती और किसका किसका नाम आता है, मायावती नहीं जानते। और क्या बोली वो तो जाने नहीं, समझे नहीं, वो उसका वक्त भी नहीं है हमको ध्यान देने। कहने के लिए बहुत कुछ कहते। गुजरात में भी नीतीश कुमार और आरजेडी के दबाव में कुछ फैसला हुआ है, उसको जाके देख लीजिए। माला पहना के कुछ लोग छोड़े गए हैं, वो आरजेडी और नीतीश कुमार के दबाव में।
अब आप बाहर हैं, बिहार में आपका राजनीतिक सफर भविष्य में किस तरीके से लोग देखें?
वो समय आने दीजिए, बैठेंगे मित्रों के साथ, जो बुरे दिन के साथी हैं उनके साथ, फिर बैठ करके जो हजारों लोग हैं हमारे लाखों समर्थक हैं, बुलाएँगे मुख्य मुख्य लोगों को और फिर तय करेंगे क्या करना।
बीजेपी नेता सुशील मोदी ने आनंद मोहन पर कहा कि हमारा विरोध किसी व्यक्ति से नहीं है, जो निर्णय लिया गया है वो चुनाव को देखकर लिया गया।
नहीं, देखिए, हमारा विरोध किसी व्यक्ति से नहीं है। हमारा विरोध है कि 27 दुर्दांत अपराधी जिन पर हत्या का मुकदमा था और सरकारी सेवकों की हत्या का मुकदमा, वैसे लोगों को चुनावी लाभ लेने के लिए, लोकसभा चुनाव में उनका वोट लेने के लिए, उनसे बूथ लुटवाने के लिए वैसे लोगों को छोड़ दिया गया ताकि अगले लोकसभा के चुनाव में उनको उनकी मदद ली जा सके। आज आपने अपने राजनीतिक लाभ के लिए उसी में संशोधन कर दिया ताकि आप चुनाव जीत सके, चुनाव में इसका लाभ उठा सके। तो आप किसी गलतफहमी में मत रहिए, वो जमाना चला गया है। और जो सरकार का ये जो निर्णय है ये असंवैधानिक है, ये मनमाना है, ये, ये जो भी किया गया है ये कोई ये अनरीजनेबल है और ये जन विरोधी है, दलित विरोधी निर्णय है और केवल चुनाव को ध्यान में रखकर इस प्रकार का निर्णय लिया गया है।
आरजेडी नेता शिवानंद तिवारी ने कहा कि चौदह साल बाद उनकी रिहाई हो रही है।
मायावती जी ने सवाल उठाया, उसके अलावे कुछ और लोग भी सवाल उठा रहे हैं। लेकिन जहाँ तक मेरी जानकारी है, आनंद मोहन का उस हत्या से कोई संबंध नहीं है। जिस मामले में खुद नीतीश जी को, हम लोगों को या काफ़ी लोगों को ये जानकारी है कि आनंद मोहन ने हत्या नहीं किया। तो चौदह बरस के बाद जो है उनकी रिहाई हो रही है और रिहाई में जो कानून था, जो कानून अड़चन डाल रहा था, उसको संशोधित किया लोगों ने। अब उस पर जो सवाल उठाया जा रहा है, ये सवाल दुर्भाग्यपूर्ण है।
वहीं बिहार के मंत्री लेसी सिंह ने सरकार के फैसले का बचाव किया।
इसमें विधि सम्मत रिहाई की गई है, इसमें प्रावधान है कानून में, इसलिए किया गया है। इतने दिनों तक जेल में रहे, ऐसा नहीं है कि जेल में वो नहीं रहे हैं। और आनंद मोहन जी के साथ 27 लोगों के लिए भी किए गए, ऐसा नहीं है कि कोई एक व्यक्ति के लिए ऐसा किया गया है, जिसमें सभी जाति सभी धर्म के मानने वाले लोगों के लिए भी खुशी है। और ख़ास तौर पर आनंद मोहन जी हमारे इलाके के हैं और उनसे पारिवारिक संबंध है। हम लोगों को सरकार के इस तरह के निर्णय से खुशी है।
राजीव रंजन है हमारे साथ इस बारे में ज्यादा बात करने के लिए, सीधे राजीव के पास चलते हैं। राजीव, जब हम लोग कॉलेज में हुआ करते थे तो आनंद मोहन के बारे में सुना करते थे, आप भी बिहार से आते हैं, हम भी वहीं से आते हैं। तो मेरा सवाल यही था कि जब बिल्किस बानो के हत्यारों को छोड़ा गया तब यही जेडीयू यही आरजेडी सवाल उठा रहे थे, अब यही काम उन्होंने किया है, एक डीएम के हत्यारे की रिहाई के लिए रास्ता साफ किया है। तो राजनीति में यह कहा जाए कि क्या हम सब एक जैसे हैं तो क्या गलत होगा?
देखिए, कह सकते हैं, लेकिन दोनों मामला बिल्कुल अलग है। बिल्किस बानो के के साथ जो कुछ हुआ, जो उसके साथ गैंगरेप हुआ था और उसके बाद जो रिहा किया गया, वो एक अलग तरह का मामला है। और बिहार में जो आनंद मोहन को जो रिहाई की जो बात हो रही है, दो अलग अलग मामले हैं। आनंद मोहन का जो साफ तौर पर यह कहना है कि उनको जो सजा सुनाई गई थी, आपको पहले पता है कि उन्नीस सौ चौरानवे का मामला है ये, 2007 में जो उनको पटना हाई कोर्ट ने मौत की सजा सुनाई, 2008 में जाकर सुप्रीम कोर्ट ने कहा आजीवन कारावास। तो उसी पर आनंद मोहन का ये कहना है कि आजीवन कारावास का मतलब 20 साल नहीं होता है, बल्कि अच्छे चाल चलन के आधार पर हर राज्य सरकार जो है अपने हिसाब से फैसला करती है और अमूमन 14 साल के बाद उनको छोड़ दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर बिहार सरकार में एक क्लॉज ये भी था कि अगर आपने सरकारी कर्मचारी की हत्या के दोषी पाए जाते हैं तो आपको छोड़ा नहीं जाएगा। तो आनंद मोहन का ये कहना था कि ये क्लॉज ही गलत है, क्योंकि हर, हर स्टेट में जब आजीवन कारावास के तहत 14 साल अच्छे चाल चलन के तहत 14 साल में छोड़ दिया जाता है तो फिर आखिर उन्हें क्यों छोड़ा गया? और यहाँ पर वो तो आनंद मोहन ये तर्क दे रहे हैं कि हम तो डेढ़ साल और अधिक सजा काट चुके हैं। तो रही बात आनंद मोहन की बात, तो आनंद मोहन के पीछे अगर आप देखिए उनकी रसूख की बात कीजिए, खुद वो सांसद रह चुके हैं, उनकी पत्नी लवली आनंद दो बार सांसद रह चुकी है, उनका बेटा राजद से सांसद है, तो उनके रसूख का अंदाजा लगा, लगा सकते हैं। और 2024 का चुनाव आने वाला है, हर जगह एक गोलबंदी अपने हिसाब से तय की जा रही है। आप देखिए आनंद मोहन के का रसूख का अंदाजा इसी बात से लगा लीजिए कि बीजेपी भी इसको खुल के विरोध नहीं कर रही है। बीजेपी के पूर्व मंत्री जो एनडीए सरकार में थे बिहार में, बबलू नीरज, वो कह रहे हैं कि अगर उनकी रिहाई होती, यानी एक, एक या दो दिन पहले का उनका बयान है कि आनंद मोहन की रिहाई होती तो उसका स्वागत करेंगे। सुशील मोदी भी क्या कर रहे हैं कि व्यक्ति विशेष की रिहाई का विरोध नहीं कर रहे हैं, जो खुल के बीजेपी को बोलना चाहिए वो बीजेपी विरोध नहीं कर पा रही है। वजह यह है कि आनंद मोहन के साथ बहुत से लोगों को ये लगता है कि अगड़ी जातियों का एक खास समूह का, एक वर्ग का एक बहुत बड़ा वोट बैंक है और वो कम से कम उनके साथ चलता है। और आनंद मोहन का अगर विरोध करते हैं तो उसे ये लगता है कि कहीं वोट बैंक भी खिसक मत जाए।
जी।
इसको देखते हुए आ, लोग आनंद मोहन के जो खिलाफ जिसको कह सकते हैं खुल के नहीं बोल रहे, लेकिन इसको लेकर जो सियासी पारा जो है बिहार में बहुत ज्यादा गर्म तो हो ही गया है।
लेकिन राजीव, सवाल यही उठता है कि आनंद मोहन कह रहे हैं कि ये क्लॉज ही गलत था, तो अब अपराधी और सजा याफ्ता बताएगा कि कौन सा क्लॉज सही है या गलत है। लेकिन अगर ये क्लॉज गलत था और जिस तरह से उसे हटाया गया, तो यह तो किसी भी आम आदमी की सामान्य समझ के साथ वो कह सकता है कि यह किसे फायदा पहुँचाने के लिए उठाया गया, तो सवाल तो पूछे जाएँगे।
बिल्कुल सवाल पूछे जाएँगे और यही वजह है कि बिहार सरकार पर सवाल उठ रहे हैं, खासतौर से नीतीश कुमार और तेजस्वी पर सवाल उठ रहे हैं और चेतन आनंद जो उनके बेटे हैं वो राजद से सांसद है। ध्यान रहे ये जो कल जो फैसला आया है, कल शाम को फैसला आया है, उस वक्त आपको बता दें कि चेतन आनंद की सगाई समारोह में दोनों मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री उस कार्यक्रम में थे, आनंद मोहन भी उस कार्यक्रम में थे जो अब पेरोल में रिहा हुए हैं। और केवल ये उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री नहीं बल्कि दूसरी पार्टियों के नेता यानी बीजेपी के भी बड़े नेता भी उस कार्यक्रम में शामिल थे। तो कह सकते हैं कि सवाल तो जरूर उठेंगे, लेकिन ये मामला राजनीति से कहीं ज्यादा प्रेरित लग रहा है और जिस तरह से रिहा किया जा रहा है आनंद मोहन को, उससे कई सारे सवाल उठ रहे हैं और हर लोग इसे राजनीतिक चश्मे से देख रहे हैं।
तो राजीव, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो यहाँ आपको बता दें कि राज्य सरकार ने एक ऐसा क्लॉज हटाया जिसका फायदा सीधा सीधा आनंद मोहन को हुआ और अब उनकी रिहाई का रास्ता साफ हो गया है, जिसको लेकर सभी विपक्षी पार्टियाँ जैसे मायावती की पार्टी है, आपको बहुजन समाज पार्टी या बीजेपी, वो राज्य सरकार पर हमलावर है और उसका कहना है कि राजनीतिक फायदे के लिए ये क्लॉज हटाया गया और इसी ने उनकी रिहाई का रास्ता साफ किया।
वक्त Sawaal India Ka में एक छोटे से ब्रेक का है। ब्रेक के बाद लौटेंगे तो खबरें और भी हैं। चुनावी हलचल के बीच खबर यूपी से। निकाय चुनाव आ रहे हैं, जहाँ पर अतीक अहमद चुनावी मुद्दा बन गया है। यूपी में 4 मई और 11 मई को होने वाले निकाय चुनाव में उससे पहले सियासत गर्म है। बीजेपी, समाजवादी पार्टी और आम आदमी पार्टी ने अपने अपने कैंपेन सॉन्ग्स जारी किए। बीजेपी के कैंपेन सॉन्ग का शीर्षक है, गुंडे पुकारते हैं अखिलेश आइए। चार मिनट के इस गाने में अखिलेश सरकार के दौरान हुए मुजफ्फरनगर दंगों से लेकर माफिया अतीक अहमद, मुख्तार अंसारी तक का जिक्र किया गया। पार्टी इस गाने का प्रचार एलईडी गाड़ियों से पूरे प्रदेश में करेगी। बीजेपी के इस गाने पर समाजवादी पार्टी ने कड़ा ऐतराज करते हुए आपराधिक मानहानि की धमकी दी। वहीं समाजवादी पार्टी ने एक डेढ़ मिनट का कैंपेन सॉन्ग लॉन्च किया। इसमें बीजेपी की सरकार पर जमकर तंज किया गया है। इसके अलावा आम आदमी पार्टी ने भी एक पांच मिनट का गाना जारी किया, जो वो यूपी निकाय चुनाव के प्रचार में इस्तेमाल कर रही है। तो अखिलेश यादव का कहना है कि जरूरी मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए बीजेपी ने इस तरह का कैंपेन सॉन्ग लॉन्च किया।
देखिए, वो गाना भारतीय जनता पार्टी ने और जिसके हैंडल से सबसे पहले आया है, ऑफिशियल हैंडल भारतीय जनता पार्टी का है। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के जो शीर्ष नेता हैं उनके सबसे करीबी व्यक्तियों की तरफ से आया। वो इसलिए आया कि जो बुनियादी मुद्दे हैं उनसे ध्यान हट जाए। इन्हें जिस तरीके से महँगाई का सामना करना पड़ रहा है जनता को, शहर में रहने वाले लोगों को, आटे की कीमत क्या है, दाल की कीमत क्या है, आज उन्हें अगर खाने का सामान खरीदना किस कीमत में खरीदना पड़ रहा है, हाउस टैक्स बढ़ा रहे हैं आप, हाउस टैक्स लगातार बढ़ा रहे हैं आप, तो जो महँगाई से ध्यान हट जाए। जो सफाई की जिम्मेदारी बीजेपी की सरकार की थी वो सफाई पे ना कोई सवाल पूछे, इसीलिए जानबूझ करके ध्यान हटाने के लिए इन सवालों को खड़ा किया जा रहा है। और सीसीटीवी कैमरे हैं, आप देखिए किस तरीके से लॉ एंड ऑर्डर कैसा है यहाँ पर।
हमारे सहयोगी रविशंकर शुक्ला ने सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य से इस मुद्दे पर बात की।
ये बताइए, अभी एक वीडियो जारी किया है बीजेपी ने जिसमें अखिलेश यादव के ऊपर में तंज कसा गया है। उस वीडियो में अखिलेश यादव नजर आ रहे हैं, अतीक उसमें नजर आ रहे हैं, मुख्तार अंसारी नजर आ रहे हैं और उसका स्लोगन भी बड़ा अजीब सा है कि गुंडे पुकारते हैं अखिलेश आइए।
भारतीय जनता पार्टी ने इस गीत के माध्यम से अपना असली चेहरा जनता के बीच में लाने की कोशिश किया है। आज भाजपा सरकार खुद
हम्म।
अराजकता के रास्ते पर चल रही है। कानून न्यायपालिका में भाजपा सरकार को खुद विश्वास नहीं। अभी अभी इलाहाबाद की घटना जिसकी बाबाही सरकार लूटना चाहती है कि दो अपराधियों का हमने सफाया किया, ये दो माफियाओं का सफाया नहीं है, बल्कि तीन माफियाओं को नया पैदा करने का पाप किया है।
हम्म।
अगर माफियाओं को सफाया करना ही था तो उसके लिए इनका पुलिस बल, माननीय न्यायपालिका का सहारा लेना चाहिए था, लेकिन सैकड़ों पुलिसकर्मियों की मौजूदगी में तीन नौजवान कुख्यात अपराधियों को ला करके सैकड़ों पुलिसकर्मियों के सामने दो अपराधियों की हत्या करना पुलिस कस्टडी में, यह उत्तर प्रदेश सरकार के पुलिस के असली चेहरे को उजागर करता है।
हम्म। सर, समाजवादी पार्टी का यह भी कहना है कि आपराधिक मानहानि वो करेंगे। आपको लगता है इस तरीके से भाई आप लोगों ने भी एक वीडियो जारी किया, उसमें बीजेपी के सरकार के ऊपर में आप लोगों ने तंज कसा है?
लेकिन हमने मुद्दे उस, उसमें छाने हैं। हमारे हमारे द्वारा जारी किया, पार्टी के द्वारा जारी किया गया जो गीत है उसमें आप देख रहे होंगे, उसमें महंगाई का जिक्र है, उसमें छोटे छोटे जानवरों से लोगों की हो रही मौतों का जिक्र है, उसमें बेरोजगारी का जिक्र है।
अब महिला पहलवानों की शिकायत के मामले में उससे जुड़ी खबर। महिला पहलवानों की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने तुरंत दखल दिया। दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी कर जवाब मांगा। याचिकाकर्ताओं में एक नाबालिग भी है। सुप्रीम कोर्ट ने शिकायत को सील कवर में रखने का आदेश दिया। दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी किया गया है और अब 28 अप्रैल को इस पर सुनवाई होगी। सात पहलवानों ने कुश्ती संघ के अध्यक्ष के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग की। इस बीच खबर है कि जंतर मंतर पर धरना दे रहे खिलाड़ियों को खापों का भी समर्थन मिला। इनके समर्थन में दहिया खाप के प्रतिनिधि जंतर मंतर पहुंचे। उनका कहना है कि हमारे बच्चों को इंसाफ मिले, हम अब पीछे नहीं हटेंगे। आपको बता दें, कल सात महिला पहलवानों ने पूरा दिन जंतर मंतर पर गुजारा है। 21 तारीख को दिल्ली के कनॉट प्लेस थाने में बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई गई, लेकिन एफआईआर अब तक नहीं हुई। कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह पर कार्रवाई की मांग को लेकर देश के कई नामी गिरामी पहलवान जंतर मंतर पर कई दिन से धरने पर बैठे हैं। उनका कहना है जब तक कार्रवाई नहीं होगी वो यहां से नहीं जाएंगे। उनका कहना है उन्हें न्याय नहीं मिल रहा।
कोर्ट ने आज कंप्लेंट्स पढ़ी सील्ड कवर खोल के और पढ़ के उनको लगा कि मामला सीरियस है, इसलिए उन्होंने दिल्ली सरकार को, दिल्ली पुलिस को नोटिस किया है और इस फ्राइडे को तक उनका जवाब मांगा है।
महाराष्ट्र में क्या सरकार जाने वाली है, क्या उसका डेथ वारंट जारी हो चुका है और क्या महाविकास अघाड़ी में सब कुछ सामान्य है जैसा दावा किया जा रहा है? इन सभी मुद्दों पर बात की हमारे वरिष्ठ सहयोगी और मैनेजिंग एडिटर मनोरंजन भारती ने शिवसेना उद्धव गुट के सांसद संजय राउत से। आइए वो पूरी बातचीत दिखाते हैं।
नमस्कार, NDTV India में आपका स्वागत है। मैं हूँ मनोरंजन भारती। महाराष्ट्र से आने वाली खबरें लगातार सुर्खियों में है। ऐसा लगता है मानो कि महाराष्ट्र की राजनीति में कुछ घटने वाला है, कुछ न कुछ वहां पर होने वाला है और एक राजनीति के रिपोर्टर होने के नाते हम सब इन खबरों पर अपनी नज़र रखते हैं, लेकिन कुछ नज़र जो है महाराष्ट्र के नेता भी जो है वो रखे हुए हैं और इन्हीं सब चीज़ों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ शिवसेना के राज्यसभा के सांसद संजय राउत साहब हैं। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला एनडीटीवी से बातचीत करने के लिए। सर, मेरा पहला सवाल है, आपने कहा कि पंद्रह दिन में बहुत कुछ होने वाला है महाराष्ट्र में, नई सर, शिंदे सरकार गिर जाएगी, इसके पीछे कोई वजह खास?
देखिए, वजह तो ज़रूर होती है जब इस प्रकार का बयान हमारे तरफ से दिया जाता है या पूछा जाता है तो महाराष्ट्र की स्थिति जो है, राजनीतिक स्थिति, पॉलिटिकल सिचुएशन बहुत ही नाजुक बनी हुई है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री चार दिन के लिए ऑफिशियल लीव पर चले गए हैं आज से। अब राज्य का मुख्यमंत्री, यहाँ इतना कुछ हो रहा है, बड़े-बड़े आंदोलन चल रहे हैं, पुलिस की दड़पशाही चल रही है, हाँ, और राज्य के मुख्यमंत्री ऑफिशियल लीव लेकर चार दिन में, चार दिन के लिए अपने गांव में सातारा में चले गए, जिसके साथ कोई not, he is not reachable. अरे, कोई राज्य का मुख्यमंत्री इस तरह से कोई लीव लेकर जाता है, उसका मतलब है मुख्यमंत्री भी लीव लेकर कुछ <laughs> नया समीकरण बनाने में जुटे हैं। वहां पॉलिटिकली महाराष्ट्र बहुत अस्थिर है, अनस्टेबल है। राज्य के उप मुख्यमंत्री भी यहाँ नहीं है, मुंबई में नहीं है, वो भी कहाँ है किसी को पता नहीं है। सरकार है या नहीं कोई बता नहीं सकते। चालीस लोगों की सरकार है, हाँ, चालीस लोग चले गए। अब तक एक साल होने को आया है, कैबिनेट का एक्सपांशन नहीं कर पा रहे हैं। अब सबकी नजरें हैं सुप्रीम कोर्ट में क्या निर्णय आता है। इस सिचुएशन में मैं मानता हूं जो प्रयोग भारतीय जनता पार्टी ने किया है, शिवसेना तोड़कर फोड़कर, वो बुमरैंग हुआ है।
और ये जो सरकार है, ये जो मुख्यमंत्री है, ये बीजेपी के ऊपर ही बोझ बन गए हैं। कोई फायदा नहीं हुआ है बीजेपी को, ना उनके साथ वोट है, ना लोग है, ना जनता है। आज भी शिवसेना यानी उद्धव ठाकरे जी के रैली को लाखों लाखों की जो भीड़ हो रही है, उससे फिर एक बार महाराष्ट्र में सत्ता परिवर्तन होने की जो स्थिति है वो पैदा हो गई है।
आपने ये भी कहा कि बीजेपी नहीं चाहती कि शिंदे, मा, माफी चाहता हूं, आपने ये भी कहा कि बीजेपी नहीं चाहती कि अब Shinde as a chief minister रहें,
मैं आपको दावे के साथ कहता हूं, हाँ, शिंदे उनको बोझ बन गया है। देखिए, एकनाथ शिंदे कभी कभी भी पब्लिक लीडर नहीं थे, जनता के नेता नहीं थे। ठीक है, 40 लोग उनके साथ चले गए, उसका कारण क्या है सबको मालूम है कि सेंट्रल एजेंसी का दबाव है, पैसे की ताकत है, सब कुछ है। लोग चले गए, ले एमएलए चले गए या एमपी चले गए, लेकिन जनता नहीं गई। जनता हमारे साथ है, ये बीजेपी देख रही है। आने वाले चुनाव में जनता शिंदे को नहीं बीजेपी को सबक सिखाएगी, ये वातावरण है। और ये जो 16 एमएलए उनके साथ चले गए हैं, 40 गए हैं, उनमें से 16 का निर्णय सुप्रीम कोर्ट से जब आएगा, मैं दावे के साथ कहता हूं ये सब लोग डिस्क्वालीफाई होने जा रहे हैं। ये डिस्क्वालीफाई हो गए तो सरकार कैसी चलेगी?
मुख्यमंत्री भी डिस्क्वालीफाई हो जाएँगे,
अब मुख्यमंत्री होने जा रहे हैं डिस्क्वालीफाई। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री भी पहले 16 के लिस्ट में है, जिसके खिलाफ हमने पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में की है। कॉन्स्टिट्यूशन बेस पे <clears throat> दो महीने तक उनकी सुनवाई हुई है। मुख्यमंत्री खुद डिस्क्वालीफाई होने जा रहे हैं।
उसके बाद क्या होगा सर?
उसके बाद क्या होगा, जो मैं बोल रहा हूं, सरकार का डेथ वारंट तैयार है, कब सिग्नेचर होने बाकी है और क्या है। <laughs>
कौन सी नई सरकार बनेगी फिर?
देखिए, तो मैं नहीं बोल सकता, लेकिन मैं आपको बोल सकता हूं कि मुख्यमंत्री बदल सकता है महाराष्ट्र का। बीजेपी शिंदे को नहीं चलाएगी, शिंदे चल भी नहीं। शिंदे को बहुत बड़े घोड़े पर बिठाया, हाथी पर बिठाया, हवाई जहाज में बिठाया, लेकिन शिंदे नहीं चल रहे हैं,
तो अघाड़ी की तो सरकार नहीं बनेगी ना सर?
तो उनको मुख्यमंत्री बदलना ही पड़ेगा। हाँ,
अघाड़ी की तो सरकार नहीं बन रही है ना,
नहीं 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 नहीं, हम बनाने भी नहीं चाहते, लेकिन ये सरकार जाएगी, ये मुख्यमंत्री जाएंगे। ये अभी महाराष्ट्र की जनता नहीं, पूरे देश मान चुका है, ये सरकार जा रही है।
तो क्या अघाड़ी का कोई हिस्सा टूट के जा सकता है जो, जो, जो सपोर्ट करे बीजेपी को, ये संभावना?
ये अफवाह है, ये जाएगा वो जाएगा, जिसको जाना था वो चले गए। देखिए, बीजेपी की तो कोशिश हमेशा चलती रहती है। जो यूनाइटेड अपोजिशन है उनको तोड़ो और अपनी सरकारें बनाओ, अपनी पार्टी बनाओ। बीजेपी के पास अब ओरिजिनल क्या बचा है? कुछ नहीं बचा है। शिवसेना को तोड़ दिया, अब एनसीपी को तोड़ने में लगे हैं, कभी कांग्रेस को तोड़ेंगे। अरे खुद की पार्टी बनाइए, खुद के कार्यकर्ताओं का केडर बनाइए, अपने लोग चुनकर लाइए। दूसरों के लोग जो चुनकर आते हैं उनको तोड़कर आप क्या दिखाना चाहते हो?
अजीत दादा पवार की भूमिका पे भी काफी क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है सर।
देखिए, अजीत दादा पवार जी ने <clears throat> दो दिन पहले ही स्पष्ट रूप से कहा है, मैं जीऊंगा और मरूंगा नेशनलिस्ट राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में, मैं आखिरी सांस तक राष्ट्रवादी कांग्रेस में रहूंगा या एनसीपी में रहूंगा। अगर इतनी बात अगर अजीत जी कहते हैं तो हम उनका ऊपर हमेशा विश्वास रखते हैं। हमारे आघाड़ी के एक बड़ा स्तंभ है, महत्वपूर्ण स्तंभ है।
अघाड़ी है या नहीं है सर?
आघाड़ी है और आघाड़ी रहेगी, क्यों नहीं रहेगी? आघाड़ी में कोई बिगाड़ी नहीं होगा, चिंता मत करिए।
लेकिन पवार साहब अघाड़ी की एकता को लेकर के चिंतित हैं।
देखिए, पवार साहब ने जो बयान दिया है उस बारे में थोड़ी गलतफहमी है। पवार साहब ने ऐसा कहा है कि हम एक साथ लड़ेंगे, लड़ना चाहते हैं, लेकिन अब तक लोकसभा का सीट शेयरिंग नहीं हुआ है और जब तक सीट शेयरिंग नहीं होता है तब तक इस प्रकार की भावना लोग बोलते हैं कि या, क्या हम साथ रहेंगे नहीं रहेंगे। लेकिन पवार साहब ने कल पूरी तरह से <clears throat> स्पष्ट रूप से क्लैरिफिकेशन किया है, हम एक साथ था, एक साथ रहेंगे, क्योंकि महाविकास आघाड़ी के नायक ही शरद पवार साहब है, उद्धव ठाकरे साहब है, या वहाँ राहुल गांधी जी है, सभी ने मिलकर आघाड़ी बनाई है, उसमें पवार साहब का रोल बहुत महत्वपूर्ण है।
मुंबई में एक, एक मई को जो मीटिंग हो रहा है उसमें क्या पवार साहब रहेंगे? आप लोग की बहुत बड़ी मीटिंग होने वाली है।
देखिए, मुंबई की रैली का आयोजन शिवसेना कर रही है। मुंबई का जो रैली है एक मई का, महाराष्ट्र दिन है, महाराष्ट्र का स्थापना दिन बोलते हैं उसे, एक मई, एक मई को महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र का निर्माण हुआ था। तो हमारे लिए इस दिन का बहुत महत्वपूर्ण होता है हमारे लिए। तो बीकेसी में जो रैली हुई उसका आयोजन होस्ट शिवसेना है और अब तक शरद पवार साहब किसी रैली में आए नहीं। उद्धव ठाकरे जी, अजित पवार जी, नाना पटोले जी, ये तीन ही प्रमुख नेता मंच पर रहते हैं।
तो ये जो इसका इस, इसका मतलब पवार साहब के बारे में कयास लगाए जा रहे हैं वो गलत है, आपका ये कहना है?
डेफिनेटली गलत है। मैं ये खुद दावे के साथ आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं, पवार साहब <clears throat> और हम सब लोग एक साथ रहेंगे और एक साथ चुनाव लड़ेंगे। ये डर है बीजेपी को महाराष्ट्र के बारे में। अगर ये आघाड़ी चुनाव में उतरती है यूनाइटेड बनकर, तो लोकसभा में बीजेपी को 10 सीटें मिलना मुश्किल है, ये मालूम है। और विधानसभा में ये आघाड़ी अगर रहेगी तो मिनिमम कम से कम 185 सीट विधानसभा के हम जीत लेंगे।
राउत सर, एक आपके बारे में टिप्पणी की है उप मुख्यमंत्री ने, आप उसका जवाब देना चाहेंगे?
बोलिए।
आपके बयानों पे उन्होंने कहा कि कुछ लोग हैं जो सुबह नौ बजे हाई हो जाते हैं।
हाँ, अभी ऐसा है कि मैं तो किसी को बुलाता नहीं हूं कि मुझे कुछ बयान देना है, मुझे कुछ बोलना, लेकिन डर है उनके मन में। हमारी बातों का डर लगता है, हमारे संगठन का डर लगता है, हमारे अघाड़ी का डर लगता है, इसीलिए ये डर के मारे हमारे खिलाफ इस प्रकार के बयान देते हैं। इस देश में खास करके महाराष्ट्र में ये जो सरकार है वो ये सरकार भी मोदी जी के नक्शे कदम चलती है। जो विरोधी लोग हैं, विरोधी नेता है, उनके बोलने पर रोक लगाना चाहते हैं। ये संजय राउत का डर है, ये आघाड़ी का डर है, ये उद्धव ठाकरे जी का डर है। ये डरते हैं, लेकिन डर अच्छा है, डर होना चाहिए।
वेणुगोपाल जी की आप आप लोगों से मुलाकात हुई, उद्धव जी से उनकी मुलाकात हुई, तो क्या कांग्रेस के साथ अब रिश्ते सामान्य हो गए हैं? क्या सावरकर का इशू जो है अब बैक बर्नर पे है?
बात ऐसी है, केसु के सी वेणुगोपाल जी है, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता है, महासचिव है, और <clears throat> कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी जी और राहुल गांधी जी की तरफ से वो उद्धव जी को मिले हैं। और बहुत सी चर्चा हो गई राजनीतिक राष्ट्रीय स्तर पर महाराष्ट्र के बारे में, आने वाली चुनाव के बारे में, और उद्धव जी को पूरा समर्थन देने के बाद कि जिस संकट की घड़ी से हम लोग गुजर रहे थे और है आज भी मेरी पार्टी, तो वेणुगोपाल जी ने कहा कि ये हमारी हमारा आपके साथ रहने का जो निर्णय है, पूरा समर्थन हम आपको देने जा रहे हैं और ज़रूर आने वाले दिनों में बातचीत जारी रहेगी।
राहुल गांधी भी आएंगे मिलने,
आने वाले दिनों में राहुल जी और उद्धव जी की एक मीटिंग हो सकती है। हाँ, क्यों नहीं मिलेंगे राहुल जी,
और वो कहेंगे कि सावरकर के मुद्दे पर अब मैं कभी नहीं बोलूंगा।
मिलेंगे। देखिए वो बात, देखिए वीर सावरकर की हमारी एक भूमिका है, वो हमारी पार्टी की और महाराष्ट्र की भूमिका है, उस उससे तो हमने कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है। वीर सावरकर हमारे लिए हमेशा एक आदर्श रहे हैं, एक आइडल रहे हैं, और हमने तो बार बार बीजेपी को कहा है भारत रत्न देकर सम्मान करिए, क्यों नहीं दे रहे? भारत रत्न दीजिए वीर सावरकर को, पूरा मामला खत्म हो जाएगा।
जी। एक अंतिम का सवाल है, बारसू बारसू में जो रिफाइनरी का विरोध हो रहा है उस पर क्या कहेंगे? यदि ऐसा तो महाराष्ट्र में होगा तो फिर उद्योग कहां से लगेंगे?
हाँ, बात ऐसी है कि कोकण एक ऐसा इलाका है, महाराष्ट्र में कभी भी हमने उद्योग को, उद्योग और इंडस्ट्री को विरोध नहीं किया। महाराष्ट्र एक इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा एक, एक अच्छा हब है और हमेशा मुंबई से आसपास पूरे शहरों में पूरी इंडस्ट्री लगी हुई है। लेकिन कोकण एक ऐसा इलाका है जहां आम का उत्पादन होता है, जहाँ मछलियाँ, मच्छीमारी यानी जो फिशी, फिशरी, फिशिंग का उत्पादन होता है, इस प्रकार की रिफाइनरी आने से वहाँ प्रदूषण से पूरा ये जो आम का उत्पादन है या ये मछली का जो निर्माण ये होता है, जो वहाँ का जो फिशरमैन समाज है, उनके ऊपर बहुत बड़ा संकट आता है।
इकोसिस्टम खराब हो जाएगा। जी जी, सही कहा आपने, इकोसिस्टम इकोसिस्टम को भारी नुकसान पहुँच सकता है यदि कोंकण।
ये स्थानिक लोगों का विरोध है, ये कोई पॉलिटिकल पार्टी का विरोध नहीं है। अगर वहाँ के लोग एक्सेप्ट करते हैं
जी जी, आपने सही कहा, इकोसिस्टम को भारी नुकसान हो सकता।
तो ये कोकण का पूर, पूरा कोकण को भारी नुकसान होगा, इसलिए वहाँ के लोग विरोध करते हैं।
हाँ। चलिए
किसी पॉलिटिकल पार्टी उस आंदोलन में नहीं पड़ी है, ये लोगों का विरोध है, ये समझना चाहिए।
चलिए, संजय राउत सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला एनडीटीवी से बातचीत करने के लिए। Thank you sir.
Thank you, धन्यवाद, थैंक यू.
अभी की बड़ी खबर पश्चिम बंगाल से आ रही है। वहाँ के दिनाजपुर से हिंसा की खबर है। यहाँ पुलिस थाने में आग लगा दी गई है। बड़ी संख्या में पुलिस बल की तैनाती हुई है। एक नाबालिग लड़की का शव शुक्रवार को एक नहर में मिला था, जिसके बाद कलियागंज इलाके में हिंसा भड़क गई थी और तभी से यहाँ तनाव व्याप्त है। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने मौत के मामले की जाँच में राज्य पुलिस पर गंभीर चूक का आरोप लगाते हुए कल कहा कि वो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को जल्द इस संबंध में एक रिपोर्ट सौंपेंगे। तो ये तस्वीरें हम आपको वहाँ के हिंसा की दिखा रहे हैं, जहाँ आगजनी भी की गई है। तो पुलिस बल तैनात किया गया है। कोशिश ये की जा रही है कि जो लोग भी इस उपद्रव में शामिल हैं, पत्थरबाजी करते हुए लोग आपको यहाँ पर नजर आ रहे होंगे। एक बच्चे के शव मिलने के बाद ये हिंसा वहाँ पर भड़की है। दिनाजपुर से ये खबर आ रही है। पुलिस थाने को भी आग के हवाले कर दिया गया है। जो तस्वीरें आप NDTV India की स्क्रीन पर देख रहे हैं, बड़ी संख्या में पुलिस बल की तैनाती है। एक लड़की का शव शुक्रवार को मिला था जो नाबालिग थी, नहर से बरामद हुआ था। उसके बाद कलियागंज इलाके में हिंसा भड़क गई थी। तभी से इस मामले को लेकर वहां पे तनाव है। पुलिस वहां पर उसे नियंत्रित करने की नियंत्रित करने की कोशिश कर रही है ताकि हालात को संभाला जा सके। यहां आपको बता दें कि कालियागंज का इलाका है जहां हिंसा भड़की थी और तभी से यहां तनाव बना हुआ था। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने मौत के मामले में जांच में राज्य की पुलिस पर गंभीर चूक का आरोप लगाया था और कल कहा कि वो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को जल्द इस संबंध में एक रिपोर्ट सौंपेंगे।